जय हिंद, नमस्कार साथियों, मैं प्रियांशु तिवारी एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं Sitapur Physical Academy में। साथियों, यूट्यूब पर और व्हाट्सएप बहुत ज़्यादा मैसेज आ रहे थे कि सर आगरा, अमेठी और बनारस ARO की जो डेट पोस्टपोन हुई है उसकी कुछ अपडेट दीजिए, उसका कुछ Official Notification दीजिए। तो साथियों, आज मैं आप सब लोगों के बीच Official Notification व आपके एडमिट कार्ड कब आएंगे वह सब मैं आज डिटेल्स में बात करूंगा। लेकिन इन सब का जो एक कारण है लखनऊ, जहां पर भर्ती चल रही है, जहां पर भर्ती चलेगी 16 नवंबर से। कब से? 16 नवंबर से। 16 नवंबर से आपकी भर्ती स्टार्ट है लखनऊ में। तो साथियों, थोड़ा सा पहले हम लखनऊ के बारे में बात करते हैं, फिर उसके बाद मैं बताऊंगा कि आगरा और अमेठी बनारस का जो है भर्ती जो पोस्टपोन हुई है वह कब है और इसके एडमिट कार्ड कब आएंगे। साथियों, बहुत सारे बच्चों के मन में अभी भी यह भ्रम है कि हमारी भर्ती पोस्टपोन नहीं हुई, आगे नहीं बढ़ाई गई। तो साथियों, सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि क्या कारण है कि आपकी जो भर्ती है वह पोस्टपोन की गई है, आगे बढ़ाई गई है, और मैं आपको बताऊंगा कि आपका एडमिट कार्ड कब आएगा और जो आपकी रैली दिनांक है वह कब है। तो साथियों, सबसे पहले मैं बात करता हूं लखनऊ ARO की। तो लखनऊ ARO की जो कि 16 नवंबर से भर्ती स्टार्ट है। तो साथियों, सबसे पहले जो लखनऊ ARO के जितने भी बच्चे हैं वह सभी लोग यह जरूर बताएं कि आप सभी लोग कहां से भर्ती देखने आ रहे हैं, ठीक है, क्योंकि मैं वहां पर जा करके भर्ती में विजिट करूंगा और जो भी अपडेट वहां से जुटा पाऊंगा आप लोगों तक पहुंचाने का पूरा प्रयास करूंगा। वहां की लाइव वीडियो, अगर ग्राउंड की परमिशन हुई तो ग्राउंड की रनिंग की वीडियो, वरना जो बच्चे पास बच्चे व फेल बच्चे, जो भी बच्चे बाहर आएंगे उनसे रिव्यू लेकर के पूरी इंफॉर्मेशन मैं आप तक जरूर पहुंचाऊंगा। तो साथियों, सबसे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए और वीडियो को लाइक जरूर करिए। हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करिए। जो नए बंदे हैं वह तो सब्सक्राइब करेंगे, जो पुराने युवा हैं और देख रहे हैं वीडियो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हैं तो प्लीज़ आप सभी लोग सब्सक्राइब करिए, क्योंकि सब्सक्राइबर जब बढ़ते हैं तो लोग समझते हैं कि ये बड़ा चैनल है और तभी इन्फॉर्मेशन को देखने का प्रयास करते हैं। साथियों, आपको इन्फॉर्मेशन तो एकदम सटीक मिलती है, लेकिन बहुत सारे बच्चों के मन में यह भ्रम होता है। तो आप सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए और हाँ, आप सभी लोग यह जरूर बताइए कि आप लोग कहाँ से भर्ती देखने आ रहे हैं। साथियों, सबसे पहले आप सभी लोग Sitapur Physical Academy के पर्सनल मोबाइल नंबर से जुड़ जाइए, जिससे आपको जो भी अपडेट है वह स्टेटस के माध्यम से सबसे पहले आप तक पहुंचेगी। क्योंकि होता क्या है साथियों, अगर कोई भी न्यू अपडेट आती है, वीडियो बना के अपलोड करना लगभग 4 से 5 घंटे का टाइम लग जाता है, थोड़ा सा डिले होता है। इसीलिए मैंने यह एक स्कीम लॉन्च की है कि आप सभी लोग स्टेटस के माध्यम से फास्ट अपडेट पा सकेंगे। तो सबसे पहले आप सभी लोग नंबर नोट करिए, nine four five five three four seven two nine four, इस पर आपको व्हाट्सएप मैसेज करना है। चौरानबे पचपन चौंतीस बहत्तर चौरानबे पर आपको कुछ नहीं लिखना है, केवल जय हिंद टाइप करना है और आपका Sitapur Physical Academy में एसपीए में मोबाइल नंबर सेव हो जाएगा, ठीक है, और आप स्टेटस देख पाएंगे। तो साथियों सबसे पहले आप यह काम करिए, हाय हेलो मत लिखना, ठीक है। अब हम बात करेंगे आ, कि आपकी जो रैली भर्ती है वह कौन सा जिला कब लगा है, क्योंकि लखनऊ के जितने भी युवा आ रहे हैं वह सभी लोग बहुत ही ज़्यादा परेशान हैं कि मेरा जिला किसके साथ लगा है। तो यह क्लियर करेंगे। और मैं भर्ती के दो दिन पहले आप सभी लोगों को चार बाग से आपका जो एएमसी ग्राउंड है उसका पूरा रास्ता मैं लाइव दिखाने का पूरा प्रयास करूंगा और आप सभी लोगों को मैं बताऊंगा कि कहां से ऑटो पकड़ना है और कैसे आपको सेंटर तक पहुंचना है, कितना किराया देना है, क्योंकि बहुत ज़्यादा भीड़ होगी। और होता क्या है, जब ज़्यादा भीड़ होती है तो जो ऑटो वाले होते हैं ना, वो ज़्यादा किराया मांगने लगते हैं, आपसे अनाप शनाप बात करते हैं। जहाँ का किराया दस रुपये है, बीस रुपये है, सीधे एक एक जीरो बढ़ा दीजिए, सौ दो सौ बोलते हैं, ठीक है। तो आपको इस समस्या का समाधान मिल जाएगा, यह समस्या नहीं उठानी पड़ेगी, ठीक है। और यह केवल Sitapur Physical Academy है तभी संभव है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे लखनऊ ARO की। साथियों हम बता दें कि आपका जो ये डिले हुआ है तो 16 नवंबर से आपकी भर्ती स्टार्ट है लखनऊ में। लखनऊ में साथियों जो आपकी अमेठी की है वह डिले की गई है। किस लिए डिले की गई है? क्योंकि जो मेडिकल का मेडिकल स्टॉप है, ठीक है, वह सब लखनऊ में एएमसी सेंटर में बिजी रहेगा, ठीक है। क्यों बिजी रहेगा? क्योंकि जहां पर भर्ती कंडक्ट होंगी और भर्ती के तुरंत बाद यहां पर मेडिकल कराया जाएगा। तो आप सभी लोग देख पा रहे होंगे कि जो आपका डिले हुआ है या केवल 16 नवंबर को जो लखनऊ में भर्ती है इसकी वजह से डिले हुआ है। तो साथियों हम सबसे पहले बात करेंगे कि जो भी युवा भर्ती देखने आ रहे हैं तो 16 नवंबर को कौन सा जिला लगा है। 16 नवंबर से 22 नवंबर तक, 16, 17, 18, 19, 20, 21 और 22। 16 नवंबर को आपका है औरैया, औरैया, ठीक है। अगर हम बात करें 17 नवंबर को तो 17 नवंबर को है कन्नौज, कमा महोबा, उसके बाद उसी दिन हमीरपुर, बांदा। साथियों 17 तारीख को 4 जिले और 16 तारीख को एक जिला। 16 नवंबर, 17 नवंबर, 18 नवंबर, 19 नवंबर, 20, 21, 22। साथियों अगर हम बात करें 18 नवंबर की, तो 18 नवंबर को गोंडा कॉमा बाराबंकी, यहाँ पर 2 जिले लगे हैं और ये दोनों जिले एक साथ भर्ती देखेंगे। तो साथियों यह भी मैं आपको बताऊंगा वहां जाने के बाद कि एक दिन में कुल कितने बच्चे वहां पर बुलाए जा रहे हैं। कानपुर देहात 19 नवंबर, हाँ 20 को कानपुर नगर व उन्नाव, उन्नाव के बच्चे बुलाए जाएंगे। 21 को लखनऊ व 22 को फतेहपुर। साथियों आपका जो यह भर्ती शेड्यूल है यह क्लियर हो गया है कि किस दिनांक को कौन-कौन से जिले लगे हुए हैं, तो आप सभी लोग देख पा रहे होंगे। ठीक है, अब हम बात करेंगे आ, आगरा ARO की। तो साथियों मैं इसको थोड़ा इरेज करता हूं, आप सभी लोग समझ गए होंगे। साथियों आप सभी लोगों का ऐसे ही सहयोग व प्यार सपोर्ट बना रहा तो बहुत ही जल्द यह सारी इंफॉर्मेशन आप सभी लोगों को डिजिटल बोर्ड पर प्राप्त होगी। तो प्लीज आप सभी लोग ऐसे ही वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए और ऐसे ही प्यार दिखाते रहिए। हाँ, अगर हम बात करें आगरा की, और बहुत जल्द आप सभी लोगों को निःशुल्क क्लास Sitapur Physical Academy का स्टार्ट हो जाएगा। तो चार दिसंबर, चार दिसंबर से टू तेरह दिसंबर तक चलेंगी आगरा में जो भर्ती है। या मैं क्लियर नोटिफिकेशन इसलिए बता रहा हूं साथियों क्योंकि आपका जो ये भर्ती है लखनऊ की है, इससे पहले क्लियर हो जाएगी, उसके तुरंत बाद आगरा में भर्ती स्टार्ट हो जाएगी। यहाँ पर जो कुल अभ्यर्थी हैं वह बारह सौ, बारह हजार छह सौ बच्चों ने परीक्षा को पास किया है, परीक्षा को पास किया है, एग्जाम को पास किया है। ठीक है, कुल बच्चे 12,600 भाग लेंगे इस भर्ती में, आगरा की भर्ती में। अगर हम बात करें अमेठी की, सेकंड अमेठी, अमेठी, तो 19 दिसंबर 13 को खत्म हुआ ना, इधर अमेठी तुरंत 19 दिसंबर से टू 27 दिसंबर तक भर्ती चलेगी, ठीक है, तक भर्ती प्रक्रिया चलेगी। इसमें जो कुल बच्चे हैं वह है 9850 जिन्होंने परीक्षा को क्वालिफाई किया है, परीक्षा को पास किया है, ठीक है। अगर अब हम बात करें बनारस की, बनारस की तो 2 जनवरी, मैंने पहले ही बताया था कि यह भर्ती शेड्यूल चेंज होगा, 2 जनवरी से टू 12 जनवरी तक भर्ती चलेंगी। यहाँ पर जो कुल अभ्यर्थी हैं वह है 1200, मतलब कुल अभ्यर्थी हैं 1200, 1200 से अधिक अभ्यर्थी हैं। और यह भर्ती प्रक्रिया चलेगी गोरखपुर में, गोरखपुर में बाबा के शहर में आप सभी लोग भर्ती देखने जाएंगे। तो साथियों, यह सबसे पहले आप सभी लोगों को क्लियर हो चुका है और मैं आप सभी लोगों को थोड़ी और इंफॉर्मेशन देना चाहूँगा। ग्राउंड की जो खुद का अनुभव है वह भी मैं यहाँ पर बताना चाहूँगा कि वहाँ पर, क्योंकि मैं बहुत सारी भर्ती में विजिट कर चुका हूँ, तो आपको, आपको जो वहाँ पर बैच मिलेगा वह कितने का मिलेगा, कितने बजे लाइनअप करना है। तो साथियों सबसे पहले मैं स्टार्ट करता हूं कि आप जब जाएंगे तो रात्रि में आपको अपने हिसाब से, देखो मैं ये नहीं कहूंगा कि इतने बजे फ्रेश हो लीजिए उतने बजे फ्रेश हो लीजिए, ठीक है। आप अपने हिसाब से आपका जो भी शेड्यूल है जो रेगुलर फॉलो करते हैं वही आपको भर्ती के दिन फॉलो करना है। बहुत सारे बच्चे क्या होते हैं, क्या करते हैं कि भर्ती के दिन, भर्ती के दिन कुछ नया करते हैं और वह चीजें झेल नहीं पाते हैं, जैसे दवाई, इंजेक्शन, ठीक है। तो आप सभी लोगों को इन सारी चीजों को इग्नोर करना है। हाँ, आपको जो भी यूज करना है, मैं आपको यह नहीं कह रहा हूं कि दवाई ना यूज करिए ना इंजेक्शन यूज करिए, मैं आपको इन सब बारों, इन सब बातों के बारे में सजेस्ट नहीं कर रहा हूं कि यूज करिए या ना करिए, वो आप पे डिपेंड करता है। लेकिन आप जो भी करना है, एक बार भर्ती में जाने से पहले उसको ग्राउंड पे ट्रायल ले लेना, आपके बॉडी पे वो काम कर रहा है तभी उसको ट्रायल, तभी उसको भर्ती में यूज करना, वो चाहे दवाई हो या इंजेक्शन हो। मैं ये नहीं कर रहा हूं कि यूज करना, लेकिन पहली बात वहां तक आप दवाई या इंजेक्शन नहीं ले जा पाएंगे, पहले ही इतनी ज्यादा तलाशी होती है। फिर भी अगर आप नहीं मानते हैं, आप भर मतलब रनिंग से बहुत पहले लगाना चाहते हैं या खाना चाहते हैं, तो वो सारी चीजें आप पहले ही यूज कर लीजिए।
तभी वहां पर कुछ, भले ही आप इलेक्ट्रॉल या ग्लूकॉन डी पीजिए, लेकिन उसका पहले ट्रायल ले लेना, रेड बुल जो भी हो। हाँ, आपको अगर वहां पर रिपोर्टिंग टाइम एक बजे है तो टाइम से आपको एक बजे के पहले पहुंच जाना है। फिर आपको कोशिश ये करना है, जब आपको बिठाया जाएगा वो कहीं भी हो, आपको आगे बैठने की कोशिश करना है, ठीक है। कोई बात नहीं अगर आप आगे नहीं बैठ पाते, वह भी मैं ट्रिक आपको बताऊंगा, क्योंकि अब केवल भीड़ सौ की हो रही है, यहाँ पर केवल आपको सौ बच्चों में कंपटीशन है, ठीक है। आपका ये ग्राउंड है, ठीक है, मान लेते हैं ये ग्राउंड है, क्या दिक्कत है, ठीक है। और आपको यहां पर बिठाया गया है, ठीक है, और आप बीच में फंस गए, कोई बात नहीं, ठीक है। अब मैं आपको ये नहीं बताऊंगा कि पहला चक्कर आपको एक पंद्रह में लगाना है, फिर दूसरा एक पंद्रह में लगाना है, फिर तीसरा एक दस में लगाना है, और चौथा जितने में लग जाए। ऐसा मैं कुछ आपको बताने वाला नहीं हूं, क्योंकि मैं आपको बोल दूंगा पहला चक्कर एक पंद्रह में लगाना है, हो सकता है सेकेंड राउंड में आपके अंदर एनर्जी ना बचे। तो ऐसा मैं कुछ भी नहीं बताऊंगा जिससे मैं बताऊं और आपको नुकसान हो। हाँ साथियों, यह मैं जरूर बताना चाहूंगा कि पहला चक्कर कैसे लगाएं, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, ठीक है। तो साथियों पहले चक्कर में आपको क्या करना है, आप कितनी भी पीछे बैठे हो, मैं जो बातें बताऊंगा एकदम क्लियर बताऊंगा कि आपको पहले चक्कर में इतना कवर करके चलना है कि तीस, पैंतीस, कॉमा चालीस के बीच में ही रहें, के मध्य ही रहें, इससे ऊपर इकतालीस भी नहीं होना चाहिए। अब बोलोगे सर ऐसा क्यों? क्योंकि जो बच्चे बहुत पीछे हो जाते हैं तो इस ग्राउंड के अंदर एक, दो, तीन, चार व पांच, इस ग्राउंड के अंदर पांच गेट बने होते हैं और उनको जो बहुत पीछे हो जाते हैं उनको अंदर कर लिया जाता है। क्यों अंदर कर लिया जाता है? क्योंकि आगे वाला बच्चा आपको ओवरलैप ना कर दे, फिर समझ में ही नहीं आए कि आप आगे हो या पीछे, सबसे आगे हो या फिर सबसे पीछे। इसीलिए आप सभी लोग यह चीज समझ लीजिए कि पांच गेट बने होते हैं, अगर आप ज्यादा पीछे हो जाते हैं तो आपको पकड़ के वहां पर फौजी भाई जो भी होंगे आपको डंडा दिखा के अंदर कर लेंगे। फिर आपको सेकेंड राउंड में क्या करना है, पच्चीस, तीस, पैंतीस के मध्य आ जाना है। दूसरे राउंड में इतना कवर करके चलना है, कटने नहीं देना है भाई, क्योंकि भारतीय सेना की रेस है, रेस है, ये एक अहम रेस है। हाँ, अगर आपने यहाँ पर इसको क्वालिफाई कर दिया तो साथियों मैं आपको आशा और विश्वास दिलाता हूं कि आप हंड्रेड परसेंट तो नहीं कहेंगे, लेकिन नाइन्टी परसेंट आप फौजी बन गए हैं।
ठीक है, क्योंकि फाइनल कट ऑफ आपकी बहुत ज़्यादा नहीं जा रही है, 60 प्लस मान के चलिए 160, ठीक है, बस। तो आपको, हाँ, इसका भी मैं सेपरेट वीडियो बना दूंगा। 25, 30, 35 के आसपास आ जाना है। तीसरे राउंड में क्या करना है, आपको कवर करते रहना है, एक दो जो भी बंदा कटे काट के जो भी युवा कवर कर रहे हैं, ठीक है। क्या करना है आपको, 15, 20, 25। साथियों मैं ये तीन ऑप्शन क्यों दे रहा हूं, एक गुड, एक वेरी गुड और एक गुड के लिए। समझ पा रहे होंगे आप कि आप एक्सीलेंट में आ जाएंगे और आप सेकंड ग्रुप में आ जाएंगे। आपके चांस बनते हैं आधे आधे के एक्सीलेंट में आने के, ठीक है। चौथे राउंड में आपको कुछ नहीं करना है। चौथे राउंड में आपको कहां से ताकत लगानी, अगर आपके अंदर एनर्जी बची हुई है तो आप पूरे राउंड में एक पूरा एक चक्कर स्पीड से लगा सकते हैं, लेकिन आपको यह ध्यान देना है कि ऐसा ना हो कि हम आधा चक्कर लगाएं और आधे में रुक जाएं, क्योंकि आप इतना ज्यादा पार कर ले आए हैं ना, तो फिर पूरा करना है। तो आपको अगर आपके अंदर एनर्जी नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं, आप 300 मीटर उठाइए, ठीक है, 200 मीटर उठाइए, लेकिन 200 मीटर में इतना करना है कि कम से कम दो बच्चे आपको काटने हैं। आपको टाइम, आपको क्या करना है, ठीक है, जो भी हो सके 5, 10, 15, 20, इसके अंदर आ जाना है। साथियों मैं अब आपको बताना चाहूंगा, इतना सब कुछ समझ आ गया होगा ना, तो जिन लोगों को समझ आ गया है तो फिर आप सभी लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट है कि आप सभी लोग एक बार कमेंट बॉक्स में Sitapur physical academy is always best जरूर लिखिए, क्योंकि बहुत ही मेहनत से मैं यह वीडियो आप सभी लोगों तक पहुंचा रहा हूं, क्योंकि ऑफिस में बहुत ज़्यादा वर्क रहता है, लेकिन आप सभी लोगों के इतने ज़्यादा कमेंट्स आए हैं कि मैं यह वीडियो बना रहा हूं, ठीक है। तो आप सभी लोग एक बार Sitapur physical academy is always best जरूर लिखिए। साथियों मैं अब आप लोगों को कुछ और चीज़ें बताने वाला हूं। जितनी भी हमारी यह मातृशक्ति वीडियो देख रही हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा कमेंट्स आ रहा था हमारी बहनों का कि सर एक वीडियो लड़कियों के ऊपर भी बनाइए, तो सेम कंडीशन है बेटा, आप सभी लोगों को ऐसे ही रनिंग क्वालिफाई करना है। मैं आप सभी लोगों को मिलूंगा। अब मैं देखता हूं कि कितनी बहनें वहां पर फिजिकल के लिए आ रही हैं, वह सभी लोग कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करेंगी कि वह कब आ रही हैं और किस दिनांक को आ रही हैं और कब हमको वहां पर मिलेंगी। साथियों मैं और आप लोगों को एक इंफॉर्मेशन देना चाहूंगा कि वहां पर जो आपका बैच बनेगा, अगर हम बैच की बात करें तो वहां पर 100 का बैच बनेगा, ठीक है, 100 का, ठीक है। बच्चे कितने लिए जाएंगे साथियों, मैं पिछली भर्ती का रिव्यू बता रहा हूं, 45, 40, 35 व 30, इससे कम किसी भी भर्ती में नहीं लिए गए। अगर हम बात करें टाइम की, अगर हम बात करें टाइम की तो आपको पाँच पैंतालीस, क्योंकि मैंने अपनी आंखों से देखा है पाँच पैंतालीस जिसमें टाइम दिया था उसमें समथिंग अड़तालीस बच्चे पकड़े थे, अड़तालीस पचास के आसपास। वो मैंने एक बार वीडियो भी बनाई थी, लेकिन किसी कारणवश मुझे यूट्यूब से डिलीट करनी पड़ी वह वीडियो, क्योंकि ऊपर से सख्त आदेश थे कि मैं ग्राउंड की वीडियो नहीं डाल सकता है डाल सकता हूँ, है ना। तो आपको जो टाइम मिलेगा वह पाँच पचास, सॉरी पाँच पैंतालीस कामा पाँच तीस, ठीक है। कम से कम अगर मैं टाइम बताऊं आपको तो सॉरी चार लेके पाँच तीस कॉमा पाँच अट्ठाईस व पच्चीस, इससे कम आपको चौबीस भी टाइम नहीं मिलेगा, ठीक है। तो आप सभी लोग एक बार माइंड में सेट कर लीजिए कि आपको पाँच पच्चीस से पाँच पैंतालीस के बीच टाइम मिल जाएगा। अब बहुत सारे बच्चों का यह भी कमेंट्स आ रहा था कि सर मैं किस ग्रुप में बैठूं, जो वहां पर ग्रुप बनाए जाते हैं, फर्स्ट या सेकंड या थर्ड या फोर्थ या जो कुछ भी हो। तो साथियों मैं आप सभी लोगों को यह बताना चाहूँगा कि आप सभी लोग किसी प्रकार की होशियारी वहां पर नहीं करेंगे। या भी मैं खुद का एक अनुभव बता रहा हूं, अगर आपने एक बार इस अनुभव को आजमाया तो हो सकता है आप दोबारा इस वीडियो को देख के एक बार जरूर कमेंट्स करने आएंगे कि सर मैंने आपकी बात फॉलो की और मैं आज भारतीय सेना की रनिंग को क्वालिफाई करके आ चुका हूं। तो साथियों आप जब वहां पर रात में लाइनअप होंगे तभी से आपकी किस्मत बनना स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। तो वहां पर आपको जैसे जहां पर बैठने को मिल जाए वहां वहां से आपको पता चल जाएगा कि फर्स्ट ग्रुप है, ठीक है, या सेकंड है, या थर्ड है, या फोर्थ है, फिफ्थ, सिक्स्थ, सेवेंथ, एट्थ, जो भी है साथियों दस ग्रुप बनेंगे समथिंग, ठीक है। तो जो भी ग्रुप है आपको वहां से उसी हिसाब से चलना है, वहां पर कोई भी होशियारी नहीं करनी। बस होशियारी कहां पर करनी है, जब आपको आगे बैठना है। हो सकता है आपकी किस्मत आपको ले जा रही हो चौथे ग्रुप में, वहीं से आपकी किस्मत चमकनी हो, ठीक है। लेकिन आप होशियारी करके सेकंड ग्रुप में चले जाएं, ठीक है, और वहां से कुछ ना कुछ बिगड़ जाए, ठीक है, वो मैं लिखना नहीं चाहूंगा, ठीक है। तो आप सभी लोग समझ पा रहे होंगे कि मैं क्या कहना चाह रहा हूं कि कुछ मेहनत तो भाई सभी लोग करते हैं, आप खुद ही समझिए। थोड़ा वीडियो लंबा हो रहा है, लेकिन आप अगर इस वीडियो को देख रहे होंगे तो काफी चीजें सीखने को मिल रही होंगी, ठीक है। अब मैं आपको एक और चीज बताना चाहूंगा। आप पांच बजे उठते हैं, ठीक है, पांच ए एम।
ठीक, आपकी टाइमिंग है चार मिनट पचास सेकंड। एक लड़का और है, वो भी पाँच बजे उठता है, ठीक है, और उसकी टाइमिंग है पाँच मिनट तीस सेकंड। वो भी अपनी बॉडी का सौ प्रतिशत देता है और आप भी अपनी बॉडी का सौ प्रतिशत देते हैं, लेकिन टाइम में कितना ज़्यादा डिफरेंट है। तो साथियों, मेहनत सभी लोग बराबर करते हैं। सभी लोग जो भाई सुबह की नींद खो के आएगा वह एकदम हंड्रेड एंड वन परसेंट मैं गारंटी लेता हूं कि अपनी बॉडी का सौ प्रतिशत देता है। हाँ, उसे नहीं हो रहा है, कहीं ना कहीं कोई एक्सरसाइज मिस कर रहा है, कहीं ना कहीं उसे कोई गाइड करने वाला नहीं है, ठीक है, या फिर कहीं ना कहीं कोई समस्या है, तभी वह चार पचास, चार तीस, चार चालीस या चार पैंतालीस नहीं ला पा रहा है। तो साथियों, इस यहाँ पर सीधी बात यह है कि मेहनत सभी लोग सौ प्रतिशत करते हैं, चाहे आप हो या हम हो, ठीक है। हम भी अपने क्षेत्र में सौ प्रतिशत मेहनत कर रहे हैं, आप भी अपने क्षेत्र में सौ प्रतिशत मेहनत कर रहे होंगे, ठीक है। लेकिन यहाँ पर हंड्रेड परसेंट मेहनत का अगर रोल है तो हंड्रेड परसेंट आपका किस्मत का रोल है। किसका? किस्मत का, ठीक है। तो आप सभी लोग यह समझ जाइए कि मैं क्या कहना चाह रहा हूं, ठीक है। यहाँ पर हो सकता है कि प्रकृति आपका साथ दे दे और आप उसी प्रकार से जाएं और आप अपने भविष्य को चमका कर आएं, ठीक है। साथियों, अगर अब भी आप सभी लोगों का कोई भी क्वेश्चन है तो मैं फिर से कहना चाहूँगा, nine four five five three four seven two nine four, ये चौबीस घंटे, ठीक है, कॉल या एम एस जी कर सकते हैं व्हाट्सएप पर, ठीक है, समझ गए आप। चौबीस घंटे आपकी सेवा के लिए Sitapur physical academy, Sitapur physical academy चौबीस घंटे तैयार है। बस आप अपनी सफलता की ओर बढ़ते जाइए। साथियों, मिलते हैं एक नई इंफॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।